हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Uttarakhand GK with PK में। दोस्तों, आपको पता होगा भारत सरकार का जो केंद्रीय विश्वविद्यालय है हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय, उसका आज बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ है जो कि उत्तराखंड से संबंधित है। और दोस्तों, इसका जो 100 नंबर का महत्वपूर्ण जीएस का प्रश्न पत्र है वो मैं आपके लिए लाया हूँ सॉल्व करके, जो कि आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। और साथ ही जिन दोस्तों ने एग्ज़ाम दिया है वो आज वो अपने मार्क्स भी काउंट कर सकते हैं, अपने पेपर का मिलान कर सकते हैं। तो देख दोस्तों देखते हैं आज के जो 100 प्रश्न रहे हैं सामान्य ज्ञान के, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहने वाले हैं। शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। इससे पहले दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुरू करते हैं दोस्तों, क्योंकि टाइम ज़्यादा लगेगा, सौ क्वेश्चन है पूरे। शुरू करते हैं पहला प्रश्न, विश्व जनसंख्या दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो दोस्तों बहुत ही सिंपल प्रश्न पूछा गया है, 11 जुलाई को मनाया जाता है। ये प्रश्न भी बहुत बार परीक्षाओं में आ चुका है। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो दोस्तों मानव शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है वो स्टेपीज होती है और ये मनुष्य के कान में पाई जाती है, आप सभी को पता होगा। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, रक्त समूह वाले व्यक्तियों को सार्वभौमिक रक्तदाता कहा जाता है। तो दोस्तों जो ओ ग्रुप होता है ब्लड का, वो क्या होता है? सर्वदाता होता है, यानी वो किसी को भी ब्लड दे सकते हैं। चौथा प्रश्न है दोस्तों, एक कैलोरी के समान होता है। तो दोस्तों अगर जूल की बात करें हम तो एक कैलोरी के बराबर कितना? 4.18 जूल होता है। ये भी बहुत बार परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। पांचवा प्रश्न है दोस्तों, ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है। तो दोस्तों ध्वनि की जो सबसे तेज चाल होती है वो स्टील में होती है, यानी धातु में होती है, और धातु में भी किसमें होती है? जो सबसे कठोर धातु होती है उसमें ध्वनि की जो चाल होती है सबसे अधिक होती है, यानी स्टील आपका आंसर सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, मायोपिया से पीड़ित व्यक्ति को किसका उपयोग करना चाहिए? तो दोस्तों मायोपिया जो है शायद निकट दृष्टि दोष को ही बोलते हैं और अवतल लेंस का प्रयोग इसके निवारण के लिए किया जाता है। सातवां प्रश्न है दोस्तों, सीएनजी में मुख्य रूप से शामिल है। तो दोस्तों सीएनजी का जो मुख्य घटक है वो मीथेन होता है, आप सभी को पता होगा। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने भी ये प्रश्न पूछ लिया है अपनी परीक्षा में। दूसरा प्रश्न प्रश्न है दोस्तों, चिकन पॉक्स एक अत्यंत संक्रामक संक्रमण है जो कि विषाणु के कारण होता है, यानी दोस्तों ये वायरस के कारण होता है चिकन पॉक्स, जिसको स्थानीय भाषा में क्या छोटी माता भी कहा जाता है। नौवां प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको पता होगा स्वामी विवेकानंद जी जी से संबंधित है ये दिवस, 12 जनवरी को मनाया जाता है। दसवां प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो दोस्तों प्रश्न थोड़ा अटपटा घुमा के पूछा है, लेकिन प्रश्न का जो तर्क है वो मंडल के दिया है इन्होंने, मतलब उत्तराखंड राज्य को कितने मंडलों में विभाजित किया गया है। तो आपका आंसर दो मंडल होंगे, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल। ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों, इनमें से क्या वायरस के कारण नहीं होता है? तो दोस्तों टाइफाइड जो होता है वो वायरस के कारण नहीं होता है। टाइफाइड जो होता है बैक्टीरिया के कारण, यानी ये जो होता है दोस्तों बैक्टीरिया के कारण होता है, आपको याद रखना है। बारहवां जो प्रश्न है दोस्तों, भारतीय मुद्रा नोट में इसकी राशि लिखी गई है। तो दोस्तों भारतीय जो मुद्रा के नोट होते हैं, चाहे आपका कोई सा भी नोट हो, उसमें जो लैंग्वेज लिखी होती है, जिनमें लिखा होता है कि इतने रुपए का नोट है, तो सत्रह भाषाओं में होता है। हिंदी भाषा को जोड़कर कुल सत्रह भाषाओं में लिखा होता है। ये भी सामान्य ज्ञान की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, विश्व थायराइड जागरूकता दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। दोस्तों ये जो दिवस मनाया जाता है 25 मई को मनाया जाता है। नया प्रश्न भी नहीं है, लेकिन जो नई तैयारी करने वाले हैं उनके लिए नया प्रश्न होगा, तो ये भी आने वाली परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। चौदह प्रश्न है दोस्तों, खासी किस राज्य की मुख्य भाषा है? तो दोस्तों अगर खासी भाषा की बात करें या खासी जनजाति की बात करें तो मेघालय में मुख्यतः होती है, लेकिन अगर बात करें असम राज्य की, वहाँ भी आंशिक रूप से खासी जनजाति या खासी भाषा पाई जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों पंद्रहवा, उत्तराखंड में क्षेत्रवार सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों इस प्रश्न में आपको सभी को बहुत डाउट रहता है, तो आपको डाउट नहीं करना है। अब लोक सेवा आयोग ने भी आंसर उत्तरकाशी दे दिया है और ये जो हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय द्वारा दिया गया है प्रश्न, ये बिल्कुल भी गलत नहीं हो सकता है। उत्तरकाशी आंसर दिया जाएगा इसमें, क्योंकि चमोली तो ऑप्शन में ही नहीं है। तो आपको uksssc की परीक्षाओं में भी अब उत्तरकाशी करना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सऊदी अरब में रिलीज़ होने वाली सबसे पहली बॉलीवुड फिल्म कौन सी है? तो दोस्तों सऊदी अरब में जो रिलीज़ हुई है वो भारतीय फिल्म है, कौन सी? गोल्ड। और ये करंट अफेयर क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा गया है बीएड के एग्जाम में। सत्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों, बीसी रॉय पुरस्कार दिया जाता है। तो दोस्तों बीसी रॉय जो पुरस्कार दिया जाता है चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। सभी प्रश्न नोट करने लायक हैं दोस्तों, अगर आपने अब तक नहीं पढ़े हैं। देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, कंप्यूटर में रैम कहाँ स्थित होती है? तो दोस्तों कंप्यूटर में जो रैम होती है वो मदरबोर्ड में स्थित होती है, आपको भली भांति पता होगा।
उन्नीसवां प्रश्न दोस्तों, उत्तर प्रदेश में फिरोजाबाद विनिर्माण के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों फिरोजाबाद जो प्रसिद्ध है वो कांच की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। कांच की चूड़ी आप कह सकते हैं कांच के उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध है, लेकिन मुख्यतः कांच की चूड़ियों के लिए ही प्रसिद्ध है। बीसवां प्रश्न है दोस्तों, इलाहाबाद में कुंभ मेले का आयोजन किस राजा ने शुरू किया था? तो आपका जो आंसर होगा दोस्तों हर्षवर्धन आपका आंसर होगा, क्योंकि इलाहाबाद में हर्षवर्धन ने ये शुरू किया था। उपनिषद पुस्तकें हैं। तो दोस्तों उपनिषद जो पुस्तकें हैं वो दर्शन से संबंधित हैं। ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है आयोग के द्वारा। बाईसवां प्रश्न है दोस्तों, पहला भारतीय शासक कौन था जिसका भारत से बाहर का क्षेत्र था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है क्योंकि इसका जो आंसर दिया गया है बहुत जगह अलग-अलग दिया गया है, कहीं-कहीं चंद्रगुप्त मौर्य भी दिया है, कनिष्क भी दिया है, हुविष्क भी दिया है। कुछ समझ में इस क्वेश्चन के बारे में नहीं आ रहा है, लेकिन दोस्तों अगर फिर भी आपको बिल्कुल कंफर्म पता होगा तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद होगा। तेईसवां जो प्रश्न है दोस्तों, भारत की पहली रंगीन फिल्म कौन सी थी? तो दोस्तों भारत की जो पहली रंगीन फिल्म थी वो किसान कन्या थी। ये दोस्तों बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था आज के एग्ज़ाम में, क्योंकि दोस्तों जो पहली फिल्म थी भारत की, मूक फिल्म थी, वो राजा हरिश्चंद्र थी, और पहली जो बोलती फिल्म थी वो आलम आरा थी, लेकिन जो पहली रंगीन फिल्म थी वो किसान कन्या थी। इस प्रश्न ने आज को बहुतों से परेशान किया है। देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, किस पार्श्व गायक को भारत रत्न देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों लता मंगेशकर जी को भारत रत्न दिया गया है, जो गायक हैं इन चार ऑप्शन में। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न था आज का। अगला प्रश्न है, संविधान के अट्ठारहवें भाग का संबंध है। दोस्तों परीक्षा में सत्रहवां दिया था, लेकिन अब सत्रहवां भाग किस हिसाब से दिया था, क्योंकि ऑप्शन में तो सत्रहवां भाग था ही नहीं है, क्योंकि आई थिंक इन्होंने मिस्टेक कर दी है, यहाँ पे अट्ठारह लिखना था और सत्रह लिख दिया था इन्होंने, क्योंकि दोस्तों सत्रहवां जो भाग है वो भाषा से संबंधित है, राजभाषा से, और इन्होंने क्या अट्ठारह भाग का ऑप्शन दिया था आपातकालीन प्रावधान से, तो यही लगभग लोगों ने आंसर किया है। तो भाग अट्ठारह का संबंध है आपातकालीन प्रावधान से। छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों, लोकसभा चुनाव के लिए न्यूनतम आयु है। तो दोस्तों लोकसभा चुनाव के लिए जो न्यूनतम आयु होती है वो पच्चीस वर्ष होती है, ये भी आपको नोट कर लेना है। सत्ताईसवां प्रश्न है, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पे हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में लीवर ही दिया है, वैसे हिंदी में इसको यकृत बोलते हैं, शायद हिंदी का डाउटफुल रहेगा, लेकिन इसको लीवर बोलते हैं, ये भी आपको नोट कर लेना है, अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों, नोबेल पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी 1901 में हुई थी। ये प्रश्न भी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा परीक्षा में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी ने भारत में किस स्थान से अपना पहला सत्याग्रह शुरू किया था? तो दोस्तों, भारत में जो गांधी जी ने सत्याग्रह की शुरुआत की थी वो चंपारण जिले से की थी, बिहार के। और अगर बात करें गांधी जी का जो पहला सत्याग्रह हुआ था उनकी ज़िंदगी में, तो उन्होंने उसकी शुरुआत कहाँ कर दी थी? दक्षिण अफ्रीका में कर दी थी, आपको पता होगा। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। इकतीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, रोलेट एक्ट कब पारित हुआ? तो दोस्तों, आपको पता है रोलेट एक्ट कब हुआ था? 1919 में रोलेट एक्ट पारित हुआ था। बत्तीसवां प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय धरोहर पशु है? तो दोस्तों, जो आपका सही आंसर होगा बाघ, सही आंसर होगा। जो इस टाइम राष्ट्रीय पशु है भारत का वो बाघ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया जाता है। तो दोस्तों, भारत का जो महान्यायवादी नियुक्त किया जाता है वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। चौंतीसवां प्रश्न है दोस्तों, किस शहर को भारत की सन सिटी के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों, भारत की जो सन सिटी कहलाता है वो जोधपुर कहलाता है, राजस्थान में पड़ता है भारत की सन सिटी। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यसभा का अध्यक्ष होता है। तो दोस्तों, राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वो भारत का उपराष्ट्रपति होता है। ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है बहुत सी परीक्षाओं में। छत्तीसवां प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति कहें, ड्राफ्टिंग कमेटी कहें, या आपका इस कमेटी के और भी बहुत नाम हैं, आपको सभी नाम नोट कर लेने हैं। तो डॉक्टर भीमराव जी जो अंबेडकर थे, ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, प्रारूप समिति या ड्राफ्टिंग कमेटी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को संविधान का पिता भी कहा जाता है, ये आपको नोट कर लेना है। दूसरा जो दोस्तों क्वेश्चन है थर्टी सेवन, ये एग्जाम वॉरियर्स है और ये पुस्तक है जो भारत के इस टाइम प्रधानमंत्री हैं माननीय नरेंद्र मोदी, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? तो आपको पता होगा दोस्तों, महात्मा गांधी द्वारा इन्हें गुरुदेव की उपाधि दी गई थी। विश्व का पहला डिजिटल कंप्यूटर था। तो दोस्तों, विश्व का पहला जो डिजिटल कंप्यूटर था वो एनिएक था, ये भी आपको नोट कर लेना है।
चालीसवां प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड के किस जिले में धौली गंगा इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट स्थित है? तो दोस्तों पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है धौली गंगा इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। ये भी आपको नोट कर लेना है, उत्तराखंड की परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, शहद गन्ने की चीनी या कॉर्न सिरप की तुलना में मीठा होता है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन शर्करा इसके लिए जिम्मेदार है? तो दोस्तों ये जो शर्करा होता है ये फ्रैक्टोज होता है, ये भी आपको नोट कर लेना है। भारत में किस राज्य में सबसे अधिक जनसंख्या है? तो दोस्तों आपको पता होगा भली भांति उत्तर प्रदेश है भारत का महान राज्य, जहाँ की क्या जनसंख्या बहुत ही ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है दोस्तों, भारत में दक्षिणी पर्वत श्रृंखलाओं का नाम क्या है? तो दोस्तों जो दक्षिणी पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनका नाम अन्नामलाई हिल्स है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस कॉलेज को आईआईटी का दर्जा दिया गया है? तो दोस्तों रुड़की विश्वविद्यालय जो था 1847 में स्थापना हुई थी इसकी, इसको आईआईटी का दर्जा दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पुलित्जर पुरस्कार किस वर्ष आयोजित किया गया था? दोस्तों इसकी जो शुरुआत हुई थी, कहने का मतलब यह है प्रश्न का, 1917 में इसकी शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत से बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो 1969 में इसरो की स्थापना हुई थी। अगर बात करें अंतरिक्ष विभाग की, तो अंतरिक्ष विभाग की स्थापना 1972 में की गई थी। भारत में हर साल 11 मई को मनाया जाता है। तो दोस्तों राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है, यानी नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है भारत में हर साल 11 मई को। अगला प्रश्न है दोस्तों, मदर टेरेसा को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों इजी प्रश्न है, बहुत बहुत सी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। 1979 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था मदर टेरेसा को। सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों बहुत इजी प्रश्न है, शनि ग्रह जो है सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा प्रश्न है, ग्रह है। अगला जो दोस्तों प्रश्न है पचासवां, भारत रत्न से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो दोस्तों भारत रत्न की जो पहली सम्मानित महिला है वो इंदिरा गांधी जी हैं, भारत की प्रधानमंत्री रह चुकी हैं। इनके काल में बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं हुई हैं भारत में। इक्यावन जो क्वेश्चन है दोस्तों, म्यांमार की मुद्रा, तो आपको पता होगा म्यांमार की जो मुद्रा है वो क्या है। बावनवा क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे छोटा देश यानी जनसंख्या के हिसाब से जो सबसे छोटा देश है कौन सा है? आपका आंसर होगा वेटिकन सिटी यानी वेटिकन शहर। ये क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें बहुत ही कंफ्यूज थे आज बच्चे। लोकनायक, दोस्तों लोकनायक की अगर बात करें तो लोकनायक जयप्रकाश नारायण को कहा जाता है। अगर बात करें लोकमान्य की तो दोस्तों लोकमान्य कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी साइट यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल है? तो दोस्तों ये जो साइट है सुंदरवन नेशनल पार्क यानी सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान के है, विश्व यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है। पचपनवा क्वेश्चन है दोस्तों, जल वाष्प में संग्रहित उष्मा होती है। तो दोस्तों जो जलवाष्प होती है यानी भाप होती है उसमें क्या अव्यक्त उष्मा होती है, मतलब जिसे व्यक्त नहीं किया जा सकता या अदृश्य भी बोल सकते हैं आप उसको, जिसको देखा नहीं जा सकता। अदृश्य होती है मतलब इतनी होती है वो जो व्यक्त ही नहीं की जा सकती। इसको इंग्लिश में इधर क्या है, लेटेंट हीट बोलते हैं इसको। ये आपको नोट कर लेना है, ये बहुत ही कंफ्यूज करता है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे सेल का पावर हाउस कहा जाता है? तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है, जीव विज्ञान का माइटोकॉन्ड्रिया को क्या पावर हाउस कहा जाता है सेल का, यानी कोशिका का। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम यानी एड्स किसके कारण होता है? तो सभी को पता है ये प्रश्न, तो वायरस के कारण क्या एड्स की बीमारी फैलती है, इससे क्या शरीर की प्रतिरोधक क्षमता खत्म हो जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में होती है? तो दोस्तों मुक्त अवस्था में होती है, वैसे तो सोना भी होता है लेकिन इसमें नहीं है, तो जो सीसा है वो मुक्त अवस्था में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में कौन सा बैंक केंद्रीय बैंकों के कर्तव्यों का पालन करता है? तो दोस्तों बहुत से बच्चे इस प्रश्न में भी आज कंफ्यूज थे कि केंद्रीय बैंक तो स्वयं आरबीआई है, तो कर्तव्यों का पालन तो स्टेट बैंक और भारतीय ये सेंट्रल बैंक करता है। तो दोस्तों आपको बता दूं, ये जो प्रश्न है इसका बिल्कुल सही उत्तर जो है भारतीय रिजर्व बैंक है, क्योंकि दोस्तों प्रश्न में पूछा गया है कि भारत में कौन सा बैंक केंद्रीय बैंक के कर्तव्यों का पालन करता है यानी निर्वहन करता है। तो दोस्तों सीधी सीधी बात है कि भारत का जो केंद्रीय बैंक है वो भारतीय रिजर्व बैंक है और वो ही केंद्रीय बैंक के कर्तव्यों का पालन करता है। क्योंकि दोस्तों पूरे भारत में खाली स्टेट बैंक और सेंट्रल बैंक ही नहीं है, और भी बैंक है, चाहे ओरिएंटल बैंक हो, चाहे देना बैंक हो, चाहे कोई सा बैंक हो, आपका पीएनबी हो, वो सभी क्या आरबीआई के दिशा निर्देशानुसार चलते हैं। वो सभी केंद्रीय बैंक के क्या जो कर्तव्यों का नहीं लेकिन उसके निर्देशों का पालन करते हैं। लेकिन अगर केंद्रीय बैंक के कर्तव्यों की बात करेगा तो आपका आंसर होगा आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक।
अगला प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है, फ्रांस में। नेक्स्ट है थॉमस कप। तो दोस्तों थॉमस कप जो है बैडमिंटन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान अपनाया गया था। तो दोस्तों भारत का संविधान जो अपनाया गया था पूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। अगर बात करते हैं आंशिक रूप से तो आंशिक रूप से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को लागू हुआ था, अपनाया नहीं गया था। अगर अपनाने की बात करेगा तो आपका 26 जनवरी 1950 आंसर होगा। 63 क्वेश्चन है दोस्तों, परमाणु रिएक्टर में निम्नलिखित में से एक का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। तो दोस्तों ईंधन के रूप में जो किया जाता है प्रयोग वो यूरेनियम का किया जाता है परमाणु रिएक्टर में, ये भी आपको नोट कर लेना है। 64 है दोस्तों, एक राष्ट्रीय नेता जिनका जन्मदिन 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी हैं जो स्वतंत्र भारत के क्या पहले शिक्षा मंत्री रहे हैं, उनका जन्म दिवस है 11 नवंबर को, तो इसी के दिन शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है 65, नागार्जुन सागर परियोजना का निर्माण किया गया है। पूछा गया है कि इस जो परियोजना है नागार्जुन सागर कहाँ इसका निर्माण किया गया है, तो आपको पता होगा कृष्णा नदी पर इसका निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बरमूडा त्रिकोण स्थित है। तो दोस्तों बरमूडा जो त्रिकोण है वो उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाले गुप्त राजा थे। तो दोस्तों विक्रमादित्य की जो उपाधि धारण की थी वो चंद्रगुप्त सेकंड ने की थी। 68 क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं। तो दोस्तों ये जो लाइन लगी है ये गलत है, क्योंकि इसका जो सही आपका आंसर होगा वो आपका पहला जो ऑप्शन होगा वो राइट होगा। यूके, यूएसए, रूस, चाइना और जापान इसका सही आंसर होगा। पाँच सदस्य हैं जो यूएनओ के स्थायी सदस्य हैं। ये जो आपका बी ऑप्शन है ये गलत है। 69 है दोस्तों, पुस्तक माई कंट्री my life के लेखक हैं। तो दोस्तों करंट अफेयर के तीन चार क्वेश्चन हो चुके हैं कि ये भी आया है। लाल कृष्ण आडवाणी जी की पुस्तक है माई कंट्री my life, तो ये प्रश्न भी पूछा गया है। सत्तरवां प्रश्न है दोस्तों, नीली क्रांति संबंधित है। तो नीली क्रांति संबंधित दोस्तों मत्स्य पालन से संबंधित है। 71, महान कवि अमीर खुसरो का जन्म स्थान था। तो दोस्तों जो अमीर खुसरो हैं सभी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये क्या एक खड़ी बोली के बहुत ही महत्वपूर्ण कवि रह चुके हैं और इन्होंने बहुत से शासकों के दरबार में क्या महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो दोस्तों आपको उनका जन्म याद रखना है, उत्तर प्रदेश के एटा में उनका जन्म हुआ था और जन्म कब हुआ था इनका बारह सौ तिरपन में, ये भी आपको नोट कर लेना है। सेवेंटी टू है दोस्तों, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो दोस्तों लोधी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोधी था, ये भी आपको नोट कर लेना है। सेवेंटी थ्री क्वेश्चन है दोस्तों, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। तो दोस्तों अंडमान और नी, जो निकोबार द्वीप समूह है उसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, ये आपको पता होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी पूर्वी और पश्चिमी घाट को जोड़ती है? तो दोस्तों ये जो पहाड़ी है वो नीलगिरी की पहाड़ी है, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को जोड़ती है। अगला प्रश्न है दोस्तों सेवेंटी फाइव, उत्तर प्रदेश में चरकुला लोक नृत्य संबंधित है। तो दोस्तों ये जो नृत्य है चरकुला, ये ब्रज क्षेत्र से संबंधित है, इसमें भी बहुत से बच्चे आज कंफ्यूज थे। सेवेंटी सिक्स है दोस्तों, लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन 1916 किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो दोस्तों ये जो अधिवेशन था वो अंबिका चरण मजूमदार की अध्यक्षता में किया गया था। सेवेंटी सेवन है दोस्तों, रिहंद परियोजना स्थित है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्थित है वैसे तो, लेकिन अगर जिले की बात करें तो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये किसने लिखा है? तो दोस्तों ये जो पंक्तियां हैं ये राम प्रसाद बिस्मिल जी की हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों सेवेंटी नाइन, कृत्रिम वर्षा बनाने में प्रयुक्त होने वाला रसायन कौन सा है? तो दोस्तों जो आर्टिफिशियल रेन होती है उसमें जो प्रयुक्त होने वाला रसायन है वो सिल्वर आयोडाइड है, ये भी आपको नोट कर लेना है, आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। एट्टी जो प्रश्न है दोस्तों, सबसे बड़ी माइका पाई जाती है। तो दोस्तों माइका जहाँ तक पता चला है अब तक मुझे, माइका जो बोलते हैं अभ्रक को बोलते हैं, वैसे एस्बेस्टस भी बोलते हैं उसको, लेकिन माइका अभ्रक को ही बोला जाता है। और ये प्रश्न शायद आया है पहले कहीं पीसीएस में, तो माइका मेखला आया था वहाँ पे, माइका मेखला करके। तो जो सबसे बड़ी माइका मेखला है वो भारत में ही पाई जाती है। आपको पता होगा कि अभ्रक के उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है, ये भी आपको नोट कर लेना है, अच्छा फैक्ट है। एटी वन क्वेश्चन है दोस्तों, चेचक के टीके का आविष्कार किया था। तो दोस्तों चेचक के टीके का आविष्कार जो ऑप्शन में है, ऑप्शन में तो कोई भी सही ऑप्शन नहीं है, क्योंकि चेचक के टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर ने किया था। लेकिन अगर दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि इन चार ऑप्शन में से कोई सही ऑप्शन है तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। एट्टी टू क्वेश्चन है दोस्तों, जब आवृत्ति की ध्वनि बीस हर्ट्ज से नीचे होती है तो उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों जब बीस हर्ट्ज से नीचे होती है आवृत्ति की ध्वनि तो उसको इंफ्रासोनिक कहते हैं। ये भी आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है।
मानव शरीर द्वारा उत्पादित प्रमुख अपशिष्ट हैं। तो दोस्तों, मानव शरीर द्वारा जो उत्पादित अपशिष्ट हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड मुख्यतः है और यूरिया भी मानव द्वारा उत्सर्जित किया जाता है। तो आपका आंसर होगा ए और बी दोनों। मानव शरीर में कौन सा अंग शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड को हटाने के लिए जिम्मेदार है? तो दोस्तों CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड को जो हटाता है शरीर से वो फेफड़े यानी फेफड़े क्या करते हैं, हवा को बाहर फेंकते हैं, जिससे कि कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। 84 का आंसर होगा आपका बी ऑप्शन। 85 दोस्तों, उन अंगों के नाम बताइए जो मनुष्य में उत्सर्जन प्रणाली बनाते हैं। तो दोस्तों, जो उत्सर्जन प्रणाली बनाते हैं आपका दिया है ऑप्शन में दो किडनी, दो यूरेटस, मूत्राशय और मूत्र मार्ग। तो दोस्तों, उत्सर्जन की बात कर रहा है तो ये जो तीन अंग दिए हैं इन्होंने, इनके बिना क्या उत्सर्जन नहीं होता है। तो आपका डी ऑप्शन होगा उपयुक्त तो सभी जितने भी अंग दिए हैं सभी उत्सर्जन प्रणाली बनाते हैं। 86 है दोस्तों, शिक्षा बिना बोझ के प्रतिवेदन दिया था। तो दोस्तों, ये जो रिपोर्ट दी थी लर्निंग विदाउट बर्डन, ये रिपोर्ट दी थी दोस्तों प्रोफेसर यशपाल जी ने, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हुई है। 87 क्वेश्चन है दोस्तों, नोबेल शांति पुरस्कार 2018 दिया गया है। तो दोस्तों, इसका ये ऑप्शन सही आंसर था Denis Mukwege and Nadia Murad को नोबेल शांति पुरस्कार 2018 दिया गया था। 88 है दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार 2018 प्राप्त नीरज चोपड़ा संबंधित है। तो दोस्तों, वैसे तो ये भाला फेंक से संबंधित है, लेकिन भाला फेंक एथलेटिक्स में आता है, तो आपका आंसर सी होगा। एथलेटिक्स से संबंधित है नीरज चोपड़ा, अर्जुन पुरस्कार विजेता हैं 2018 के। 89 है दोस्तों, भारत की सबसे गहरी नदी घाटी कौन सी है? तो दोस्तों, भारत की जो सबसे गहरी नदी घाटी है वो भागीरथी और अलकनंदा है। नब्बे है दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किसकी स्मृति में मनाया जाता है? आपको पहले बता चुका हूँ दोस्तों, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्म दिवस के रूप में ही क्या राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस मनाया जाता है। किसकी स्मृति में? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, क्योंकि ये क्या स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री रह चुके हैं। 91 क्वेश्चन है दोस्तों, ऋषिकेश को जाना जाता है। तो दोस्तों, ऋषिकेश को जाना जाता है संतों के शहर के रूप में, आपको भली भांति पता होगा अगर आप उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तैयारी कर रहे हैं। 92 क्वेश्चन है दोस्तों, एटोमोलॉजी का संबंध है। तो दोस्तों, एटोमोलॉजी का संबंध जो है वो कीटों के अध्ययन से है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से, और खासकर आपका जो उद्यान विभाग का एग्जाम होने वाला है उसके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
नाइन्टी थ्री है दोस्तों, किस शहर को सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों वैली ऑफ सिलिकॉन बेंगलोर को कहा जाता है। आपको पता होगा इलेक्ट्रॉनिक के जो सामान होते हैं सारे बेंगलोर में ही बनते हैं और उनमें सिलिकॉन प्रयुक्त होती है, तो सिलिकॉन वैली कहा जाता है बेंगलोर को। 94 है दोस्तों, एनसीटीई का तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों टीचर्स से संबंधित है, तो ये प्रश्न आना ही था। National council for teacher education इसकी फुल फॉर्म है, यानी डी ऑप्शन। देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, उत्तराखंड है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल प्रश्न है, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। भारत का सत्ताईसवां राज्य है और अगर बात करें हिमालय राज्यों की तो हिमालय राज्य क्रम में ग्यारहवां राज्य है उत्तराखंड। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड की शासकीय भाषा है। तो दोस्तों उत्तराखंड की जो शासकीय भाषा है वर्तमान में हिंदी है। अगर सेकंड भाषा की बात करें तो संस्कृत है। क्वेश्चन नंबर 97 है दोस्तों, अनुच्छेद 21 संबंधित है। तो दोस्तों अनुच्छेद 21 जो संबंधित है वो सम्मानपूर्ण जीवन जीने के अधिकार से है। अगर हम 21 के का की बात करें तो शिक्षा के अधिकार से संबंधित होगा। इस प्रश्न में भी बच्चे आज कंफ्यूज थे, तो आपको अच्छे से तैयारी करनी है और अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं। 98 क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 प्रकाशित किया गया था। तो दोस्तों शिक्षा से संबंधित जितने भी अधिनियम होते हैं या जो फैसले होते हैं वो मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा लिए जाते हैं, जिनके हाल ही में जो मंत्री बनाया गया है लोकसभा द्वारा, किसको बनाया गया है? राज्य के जो लोकसभा सांसद हैं हमारे रमेश पोखरियाल निशंक जी को। तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा क्या शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 प्रकाशित किया गया था। 99 है दोस्तों, आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? तो दोस्तों आंध्र प्रदेश की जो राजधानी है वर्तमान में वो अमरावती है, ये आप सभी को पता होगा। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों 100, निम्नलिखित में से कौन बर्ड ऑफ जोनो के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों बर्ड ऑफ जोनो के नाम से क्या भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी है मोर, उसे जाना जाता है बर्ड ऑफ जोनो के नाम से। तो दोस्तों ये जो प्रश्न है आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। और दोस्तों आप सभी ने जिन्होंने बीएड का एग्ज़ाम दिया है, अगर आज आपका एग्ज़ाम था तो आप ने ये पेपर मिलान करके हमें अपने मार्क्स कमेंट में ज़रूर बताने हैं दोस्तों, जिससे कि मेरिट का पता लगाया जा सके। तो दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.